प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। मैं हितेश कुमार एक बार फिर से आप सभी का Notebook academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। जितने भी बच्चे, जितने भी बच्चे आप में से Teaching JOBS की तैयारी कर रहे थे, मेरी नज़र में तो सारे भावी शिक्षक जो भी तैयारी कर रहे थे, अब उनकी तैयारी को एक नई उड़ान देने का समय आ गया है। रीज़न क्या है? क्योंकि EMRS 2023 में आपकी वैकेंसियाँ, Teaching वैकेंसियाँ निकल आई है, जारी कर दी गई है। ठीक है, तो आज की जो क्लास है, ये क्लास मैं आप सभी के लिए लेकर के क्यों आया हूं कि जो EMRS 2023 का TGT Hindi का syllabus है, उस syllabus से संबंधित और परीक्षा पैटर्न से संबंधित पूरी जानकारियां मैं आज की वीडियो में आपके सामने बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से बढ़ लेते हैं अपनी तैयारियों की तरफ, अपने TGT Hindi के नोटिफिकेशन और syllabus परीक्षा पैटर्न की जानकारी की तरफ। सबसे पहले ये बात तो आप लोग सारे ही जानते होंगे कि जो, जो एज लिमिट है इसमें Teaching JOBS में, वो आपकी लिखा हुआ है कि the candidates age should not be exceeded 35 years, यानी कि कोई भी बच्चा 35 साल से ऊपर की एज का नहीं होना चाहिए। ये आपकी सबसे पहले रिक्वायरमेंट है। लेकिन इसके अंतर्गत दूसरी बात और भी कही गई है कि जो आपके EMRS के कैंडिडेट्स हैं उनकी एज 35 नहीं बल्कि वो 55 इयर्स तक भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साथ साथ में आप जानते हैं ओबीसी, एससी, एसटी के लिए 3 और 5 साल की जो एज रिलैक्सेशन होता है वो पूरा का पूरा आपका 3 और 5 साल का जो एज रिलैक्सेशन है वो दिया जाएगा, ऐसा कहा गया है एज लिमिट के बारे में। दूसरी बात क्या है इसी में, दूसरी बात यह है कि सर हमारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो इस फॉर्म को भरने के लिए जैसा कि नंबर 1 में लिखा हुआ है कि 4 years integrated, uh, degree course of regional college of education of NCERT, यानी कि अगर आपने कहीं भी NCERT के थ्रू किसी भी कॉलेज से इंटीग्रेटेड कोर्स किया है तो वो कितने साल का, 4 साल का। या और लिखा है, और का मतलब है या तो ये या नीचे वाली, या इन चारों में से कोई एक एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, एक योग्यता होनी चाहिए। दूसरा है कहा कि NCTE recognised institute concern subject, कोई अदर सब्जेक्ट होना चाहिए। तीसरे में कहा गया कि जो बैचलर ऑनर्स करते हैं उनके लिए ये कहा गया है कि जो 3 साल का कोर्स होगा उसमें मिनिमम 2 साल के लिए, मिनिमम 2 साल के लिए जिस सब्जेक्ट से वो पढ़ना चाहते हैं वह सब्जेक्ट उसने पढ़ा हो। मान लीजिएगा आपने, आपने TGT Hindi का फॉर्म फिल करना है तो ये जो ये जो तीन साल का कोर्स है, इस तीन साल के कोर्स में आपने हिंदी सब्जेक्ट कम से कम दो साल तक पढ़ा हो, ये बात आपके लिए जारी होती है। और तीसरी बात क्या कहता है कि bachelor's degree from a recognised university in concerned subject, यानी कि जिस सब्जेक्ट से आप भरते हैं फॉर्म उस सब्जेक्ट से आपने बैचलर डिग्री यानी कि बीए या ग्रेजुएशन की डिग्री है वो प्राप्त करी हो, ठीक है। जरूरी नहीं है कि बीए ही, अगर आप मैथ से पढ़ते हैं तो जो भी आपके सब्जेक्ट है, यानी कि ग्रेजुएशन में आपके पास जिस सब्जेक्ट से टीजीटी का फॉर्म भरना चाहते हैं वह फॉर्म आपने, वह सब्जेक्ट आपने पढ़ा हो। अगली बात कहिए, the candidate should have studied the required subject in all three years, यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन करी है तो उन तीनों सालों में वह सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए। जैसे मान लीजिएगा आपने हिस्ट्री का भरना है तो बीए फर्स्ट, बीए सेकंड और बीए थर्ड तीनों साल में आपके पास हिस्ट्री होनी चाहिए। आप हिंदी से भरना चाहते हैं तो बीए फर्स्ट, बीए सेकंड और बीए फाइनल में आपके पास हिंदी सब्जेक्ट होना चाहिए, ये कहा गया है, ठीक है ना। साथ साथ में the the central teachers eligibility test यानी कि C T E T, C TET बोलते हैं इसको, और बीएड भी आपका पास होना चाहिए। लिखा है you must have passed, must have passed का मतलब है कि जरूरी है सीटेट और बीएड आपका क्लियर होना, ठीक है। उसके बाद में मैंने कहा इसमें अगले में क्या लिखा है, अगर मैं बात करता हूं एग्जाम पैटर्न की, तो exam pattern Hindi TGT requirements में कहा गया है कि भैया जितने भी क्वेश्चन आएंगे, लिखा है each question carries one mark, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी, यानी कि 0.25% है भैया, वन फोर्थ जो है ये आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होगी। नेगेटिव मार्किंग का मतलब अगर है तो आपने ये समझना है कि तुक्के मारने वाले पास हो नहीं सकते हैं। अगर आप चाहो कि एग्जाम में बैठ करके आप कह दो जय बजरंगबली ए, जय शेरावाली माँ बी, तो भैया पास होने की संभावनाएं कम हो जाती है। भगवान को याद करना जरूरी है, पेपर में याद नहीं करते हैं भगवान को, पेपर से पहले भगवान को याद करते हैं, ठीक है ना। क्योंकि तैयारी इतनी करके जाओ कि भगवान भी आपसे कहे कि भैया ये नौकरी तो मैं तुझसे छीन ही नहीं सकता, ये ले तेरी नौकरी, है ना। तो तैयारी पेपर एग्जाम देते समय नेगेटिव मार्किंग का सबसे बड़ा इफेक्ट ये पड़ता है कि जो तैयारी करके गया है वही पास होगा। एक बात ध्यान रखिएगा, एग्जाम अगर बढ़िया आता है तो गधे घोड़े एक, अगर हल्के एग्जाम उसमें आता है, हल्के लेवल का आता है तो गधे घोड़े एक ही रेस में दौड़ने लगते हैं, लेकिन जब एग्जाम बढ़िया आता है, नेगेटिव मार्किंग के साथ आता है, तो गधे अलग हो जाते हैं, घोड़े अलग हो जाते हैं। इस बात को अन्यथा ना ले, अपनी तैयारी के हिसाब से गधे घोड़े का है, मैंने व्यक्तिगत रूप से किसी को नहीं कहा है, है ना।
अब मैंने कहा कि अगर मैं सैलरी की बात करता हूं, क्योंकि कई बच्चे तो ऐसे हैं जो EMRS को गवर्नमेंट जॉब, कई कईयों को पता ही नहीं है कि EMRS जो है ना वो आपकी गवर्नमेंट जॉब है। भैया 100%, 101% ये आपकी गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है कि नहीं। तो अगर कई बच्चों की मानसिकता ऐसी होती है कि पता नहीं यार ये आपकी गवर्नमेंट है कि प्राइवेट है, तो फार्म भरने की संभावना कम होती है और कम फार्म भरे जाएंगे तो कंपटीशन भी कम होगा। आप प्रयास करें, आखिरी बारी पढ़ना पड़े ऐसा पढ़े, खत्म करो कहानी को, नौकरी प्राप्त करो अपने। कहा कि सैलरी के बारे में बात करता हूं। सैलरी कही गई है कि भैया जो आपके बेस्ड और सेवन्थ पे कमीशन, सेवन्थ पे कमीशन के आधार पर जो आपका ग्रेड पे है वो चवालीस हजार नौ सौ नब्बे से लेकर के एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपए तक का आपका पे स्केल है। साथ में इसके साथ आपको क्या मिलेगा, डीए मिलेगा, इसके साथ मिलेगा आपको एचआरए यानी कि घर का रेंट मिलेगा वो भी मिलेगा, साथ में आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी मिलेगा, बहुत सारे मेडिकल अलाउंस भी मिलेंगे। इसके साथ छोटी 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 बातें तो आपको मिलती ही रहेगी, यानी कि आपने नौकरी ले ली फिर तो सरकार से बहुत चीजें हमने लेनी है, है ना। अब ये तो रही भैया आपके एलिजिबिलिटी के बारे में बातें। अब मैं बात करता हूं कि जो आपका टीजीटी हिंदी का मेन बात बताने आया था उस पे। अगर मैं बात करता हूं कि टीजीटी हिंदी की, तो टीजीटी हिंदी का जो syllabus है वो तीन हिस्सों में बटा हुआ है। अगर आप देखेंगे नोटिफिकेशन तो उसमें आपका जो आपका हिंदी टीजीटी है उसको तीन हिस्सों में बांटा गया है। सबसे पहला हिस्सा है वो है आपका गद्य साहित्य। गद्य साहित्य में इसको हम क्या कहते हैं, ये गद्य साहित्य जो है ना, इसमें आपका हिंदी साहित्य का उद्भव, विकास, गद्य साहित्य की सारी विधियां आएंगी, गद्य विधियां आएंगी। इसमें आपके उपन्यास आएंगे, कहानी आएंगी, नाटक आएंगे, एकांकी आएंगी, निबंध आएंगे, यात्रा वृत्तांत आएंगे, संस्मरण आएंगे, रेखा चित्र आएंगे, आत्मकथा, जीवनी, रिपोर्ताज, ये सारे के सारे आपके पेपर में आने वाले हैं। और एक शॉर्टली भाषा में कह दूं, गद्य साहित्य का मतलब है हिंदी की गद्य साहित्य की विधाएं, हिंदी की गद्य विधाएं, जितनी भी गद्य विधाएं हैं वो सारी की सारी इसमें आने वाली हैं। समझ में आ गई कि नहीं? देखो भाई, गद्य साहित्य में आपका कौन कौन सा आता है, उपन्यास आते हैं, कहानियां आती है, नाटक आते हैं, निबंध आते हैं, यात्रा वृत्तांत आते हैं, संस्मरण, रेखा चित्र, आत्मकथा, जीवनी, रिपोर्ताज, इनसे इन पर आधारित जो प्रश्न है वो सारे के सारे आपके आने वाले हैं। ये आपका पहला स्लॉट है, पहला हिस्से में बांटा हुआ पार्ट है, ठीक है। दूसरी बात मैं आपको बताऊं, इसी को आगे बढ़ाता हूं, जो सेकंड चैप्टर जो है, जो सेकंड हिस्सा जो आपका बांटा हुआ है, दूसरा भाग जो आपका syllabus का है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
इसमें हिंदी का काव्य विकास आएगा, जो आदि का आदिकालीन काव्य है, जो शुरुआत में जो का, काव्य लिखा गया था हिंदी भाषा का, उससे संबंधित प्रश्न आएंगे। भक्ति काल आएगा, है ना, भक्ति को भी निर्गुण, सगुण, सूफी काव्य सब में विभाजित कर दिया गया, यानी कि विस्तृत तरीके से पूछा जाएगा प्रश्न। रीति काल पूछा जाएगा, आधुनिक काल पूछा जाएगा। आधुनिक काल में भी आपका भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, नई कविता, समकालीन कविता, सारे के सारे प्रश्न यहां से आने वाले हैं। यानी कि एक बात मैं आपको बता देता हूं, अगर आपने हल्के में तैयारी ली, अगर आपने हल्के में इसको लिया है तो फिर आपका नुकसान हो सकता है, क्योंकि ये आपका ग्रेजुएशन लेवल का प्रश्न पेपर आएगा तो अच्छे खासा प्रश्न आएगा, अच्छे खासे डीपली प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। और तीसरा जो पार्ट है आपके सिलेबस का, वो उस पर और डिस्कशन कर लेता हूं। ये सारा आपका व्याकरण का भाग है। व्याकरण का भाग मतलब जैसे हिंदी भाषा का विकास कर लिया, उपबोलियां बोलियां कर ली, देवनागरी भाषा लिपि का विकास कैसे हुआ वो बात कर ली, देवनागरी लिपि और उसके विकास से संबंधित वर्णमाला, शब्द विचार, पर्यायवाची, विलोम शब्द, अनेक अर्थी, श्रुति संभिन्नार्थी शब्द, सारे के सारे शब्द आएंगे। विकारी शब्द, अविकारी शब्द, काव्य रचना यानी कि रचना और अर्थ के आधार पर पद विचार, अलंकार आएंगे, शब्द शक्तियां आएंगी, मुहावरे, लोकोक्तियां आएंगी, अपठित गद्यांश आएंगे, संविधान में हिंदी भाषा की स्थिति आएंगी। यानी कि आप एक बात समझ के चले, लगभग लगभग बढ़िया वाली व्याकरण आपके पेपर में आने वाली है। एक बात का और आप विशेष तरीके से ध्यान रखें कि ये आपका टीजीटी लेवल का है, बढ़िया खासी सैलरी मिलेगी तो तैयारी भी बढ़िया ही करनी पड़ेगी, ठीक है। और एक बात मैं आपको बताऊं, अगर मैं आपको एक छोटी सी बात अगर आप गौर करेंगे, ये जो सेकंड चैप्टर है, अगर आप इस एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये मैंने आपके सामने लिखा भी है कि यूपी टीजीटी, पीजीटी और जो आपका नेट जेआरएफ है उनके लिए भी खुशखबरी है। क्या खुशखबरी है कि जो आप ये EMRS का पढ़ेंगे तो आपका यूपी टीजीटी और पीजीटी का syllabus, आपका एलटी ग्रेड का syllabus, जीआईसी प्रवक्ता का syllabus, ये कोर्स तो आपके इसमें से डीएसएसबी का, एसईटी जो अन्य राज्यों में परीक्षाएं पूछी जाती है, साथ में नेट जेआरएफ का जो सेकंड इकाई है, ये सारी की सारी इकाइयां अभी यहीं से कवर हो जाएंगी। यानी कि आप तैयारी करेंगे EMRS की और EMRS TGT Hindi की तैयारी करेंगे, साथ साथ में हम आपको इतना डीपली लेवल पढ़ाएंगे कि आपका नेट जेआरएफ का जो सेकंड इकाई होती है वो भी तैयार, आपका टीजीटी पीजीटी में, अरे अगर आप कोर्स देखेंगे ना लगभग वही कोर्स है, थोड़ा सा कोर्स आपने आगे बढ़ाना है, टीजीटी पीजीटी क्लियर है, संस्कृत जोड़नी है, खत्म कहानी। फिर मैंने कहा कि जीआईसी प्रवक्ता है, लेक्चरर है, डी जो भी आपका हिंदी साहित्य जिस भी परीक्षा में आने वाला है वो सारी परीक्षाएं भी आपकी EMRS के साथ साथ में क्लियर होने वाली है। क्यों?
मैंने ये बात आपसे क्यों कही है, आप देखिएगा, मैं आपके सामने व्याकरण लिखता हूं तो व्याकरण तो वही सारी तो व्याकरण है जो अन्य परीक्षाओं में पूछी जा रही है। मैंने कहा कि सर ये आपका मेन है काव्य भाग, बताइएगा सारे नेट में भी, टीजीटी में भी, पीजीटी में भी बताओ, ये ये आपका पहला चैप्टर, सारी की सारी बातें आ रही है कि नहीं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ अगर आप EMRS की तैयारी करेंगे तो UP TGT, PGT, NET, JRF ये इन तैयार इनकी तैयारियां ऑटोमेटिक साइड बाय साइड आपकी चलती रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो पहली बात तो ये कि अगर आप लोगों ने इसकी तैयारी करनी है अच्छी तरह से, तो तैयारी अच्छी तरह से करने के लिए भैया आप इसी वीडियो के कमेंट में मुझे बता दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि कौन-कौन बच्चा इसकी तैयारी करने के लिए इस बैच से जुड़ने के लिए तैयार है। ठीक है, अपने नाम के साथ मोबाइल नंबर ज़रूर लिखें अपने डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, या इसके कमेंट बॉक्स में, ताकि हम उस हिसाब से आप लोगों को समय दे सकें। ठीक है दोस्तों, तो और भी अगर इससे संबंधित कोई जानकारी लेनी है आपने तो आप जाइएगा डिस्क्रिप्शन में लिख दीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन में कह रहा हूँ बार बार, आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, आपको सारी जानकारियाँ प्रोवाइड हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, वैसे हमने Notebook academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, टेलीग्राम पर भी, और हमने अपने जितने ग्रुप बनाए हुए हैं यूट्यूब पर भी, उन वहाँ पर ये सारे वीडियो, ये सारा syllabus डाल दिया है, एक बार पढ़ लीजिएगा। हमारी डेमो क्लासेस देखिएगा, और डेमो क्लास देखने के बाद अगर आपको ये लगे कि भैया और कहीं ऐसी तैयारी नहीं हो रही है, तब आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, सर आपसे मिलकर के पढ़ करके अच्छा लगा, आपकी डेमो क्लास देखिए मज़ा आया, तो हम आप तो आप हमसे जुड़े। ठीक है दोस्तों, तो यह आज की जानकारी इतनी ही थी। अपनी तैयारियों को एक नई उड़ान देने का समय है, समझ में क्या आगे कि नहीं? अपनी तैयारियों को नई उड़ान देने का समय है। अब पंख समेटने से कोई फायदा नहीं होगा, अब तो उड़ो आसमान तुम्हारे लिए बाकी है। ठीक है दोस्तों, तो मिलता हूं बैच में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मां सरस्वती की कृपा आप सभी पर बनी रहे। नमस्कार।